प्यारे बच्चों, आज हम आपको करवाने वाले हैं छोटी ई की मात्रा, जो मैंने पहले छोड़ दी थी। इस तरह से हमारी छोटी ई की मात्रा लगती है और किसी भी वर्ण पर अगर हम उसे लगाते हैं तो उसका जो उच्चारण होता है वह होता है पी। मान लो हम र पे लगाएंगे तो हो जाएगा री, गी, ही। इस तरह से हम इसका उच्चारण करते हैं और इस तरह से मात्रा आप देखिए किस तरह से मात्रा लगाई गई है। अब हम छोटी ई की मात्रा के कुछ शब्दों का उच्चारण अभ्यास करेंगे। देखिए यहाँ से शुरू करते हैं। मिलना, घिरना, दिखना, विज्ञान, शिकार, जिस, गिरना, खटिया, किला। ये जो पहली लाइन के आठ शब्द हैं इनको आप अपनी कॉपी पर लिखेंगे भी और याद भी करेंगे और ये बाकी शब्दों का आप उच्चारण का अभ्यास करते हैं। कितना, किताब, निखार, कटीला, सितारा, आखिर, दिमाग, गिरना, तिल। आगे बढ़ते हैं। जितना, गिलास, पिता, कठिन, निशान, सरिता, बिगड़ना, कपिल, कठिन। झिझक, तिलक, दिशा, हिलना, मिटाना, मालिक, कविता, दिल, अडिग। आगे बढ़ते हैं बच्चों। दिन, थिरक, चिड़िया, निकल, बढ़िया, पतीला, घट घटिया, मिला। तो इस तरह से ये छोटी ई की मात्रा के शब्द हैं। अब हम कुछ अभ्यास और करते हैं और एक वाक्य के रूप में इसे समझते हैं, जैसे किरण किताब ला, डाकिया पत्र लाया, विमल चिड़िया मत पकड़, सरिता दलिया खा, किसान हल चला, फिदा मिठाई खिला, पिता हिरन लाए। इस तरह से ये छोटी ई की मात्रा के शब्दों का अभ्यास आज हमने किया है। अब आप अपनी कॉपी पर ये जो शब्द हैं जैसे मिलना, घिरना, दिखना, विज्ञान, शिकार, जिस, गिरना, खटिया और किला, इन शब्दों को आप लिखेंगे भी और ज़्यादा से ज़्यादा मात्राओं का अभ्यास करिए ताकि जब हम आपसे बुक शुरू करवाएं, ठीक है, तो मैं देखूं कि मेरे सारे ही बच्चों को बहुत अच्छे से पढ़ना आता है। ठीक है बच्चों, रटना छोड़ दीजिए, समझ के करिए। और जब भी ऑनलाइन क्लास होती है आप प्लीज़ अपनी मम्मा की तरफ या अपने पापा की तरफ ना देखें, आप बस कैमरे की तरफ देखिए और जो भी मैं आपको दिखाती हूँ उसको आप पढ़ने की कोशिश करिए। ठीक है, तो चलिए बच्चों, आज के हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। ओके बच्चों।